Top 5 best miui themes के एपिसोड नंबर 20 में जो थीम पाँचवें नंबर पे है इसका नाम है Playground. अब इस थीम को अप्लाई करने के बाद से जो आपका मेन होम स्क्रीन है वो कुछ इस टाइप का देखने को मिलेगा। अब होम स्क्रीन पे आपको एक काफ़ी बढ़िया सा मिनिमल सा क्लीन शेप का एक वॉलपेपर देखने को मिल जाता है। साथ ही आपको एक बढ़िया मिनिमल स्टाइल में क्लॉक का विजिट भी देखने को मिलता है जो इस थीम के हिसाब से काफ़ी सही लगता है। बाकी बात करें इस थीम के आइकन्स की तो इसमें आपको आइकन्स काफ़ी मिनिमल स्टाइल के क्लीन शेप वाले आइकन्स मिलते हैं जो इस थीम के कॉम्बिनेशन के हिसाब से काफ़ी परफेक्ट लगते हैं। बाकी बात करें इस थीम के कंट्रोल सेंटर की तो जो इसका कंट्रोल सेंटर है इसमें आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। बाकी बात करें इस थीम के सेटिंग के इंटरफेस की तो जो इसका सेटिंग का इंटरफेस है वो आपको कुछ इस टाइप का देखने को मिलेगा। स्पेशली जो यहाँ पे सेटिंग के आइकन्स है इसमें आप देखोगे कि ये टोटली चेंज हो चुके हैं। बाकी बात करें इस थीम के डायलर पैड की तो अगर आप गूगल डायलर पैड यूज कर रहे हो तो इसमें आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। पर अगर आप मी डायलर पैड यूज कर रहे हो तो आपको कुछ इस टाइप का डायलर पैड देखने को मिल जाएगा। बाकी इस थीम में आपको नेटवर्क आइकन और बैटरी आइकन में भी चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। बाकी बात करें इस थीम के लॉक स्क्रीन की तो लॉक स्क्रीन आपको काफ़ी क्लीन एंड मिनिमल स्टाइल में देखने को मिलता है जो कि काफ़ी सही लगता है। यहाँ पे अगर आप स्लाइड करते हो तो यहाँ पे आपको कुछ विजिट्स के ऑप्शन मिल जाते हैं, लाइक यहाँ से आप कैलकुलेटर एक्सेस कर सकते हो, यहाँ से आप वेदर देख सकते हो, ये सारी चीज़ें। इसके अलावा इस थीम के लॉक स्क्रीन में आपको कोई खास कस्टमाइजेशन देखने को नहीं मिलता। बाकी इस थीम में आपको एक बढ़िया सा चार्जिंग एनिमेशन भी देखने को मिलता है। बात करें अगर चौथे नंबर की थीम की तो इसका नाम है Colorful Brazil. अब इस थीम को अप्लाई करने के बाद से जो आपका मेन होम स्क्रीन है वो कुछ इस टाइप का देखने को मिलता है। अब होम स्क्रीन पे आपको एक बहुत ही कम ओपेसिटी वाले मास्क का वॉलपेपर देखने को मिलता है। साथ ही आपको एक बहुत ही कलरफुल और अट्रैक्टिव सा एक क्लॉक का विजिट मिलता है जो कि दिखने में काफ़ी सही लगता है। बाकी बात करें इस थीम के आइकन्स की तो आइकन्स यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी छोटे छोटे शेप के येलो कलर के एनिमेटेड स्टाइल वाले आइकन्स देखने को मिलते हैं जो कि मुझे काफ़ी सही लगे। बाकी बात करें इस थीम के कंट्रोल सेंटर की तो कंट्रोल सेंटर आपको यहाँ पे टोटली येलो कलर का देखने को मिलता है जो कि इस थीम का मेन कलर है। बाकी बात करें इस थीम के सेटिंग के लुक की तो जो इसका सेटिंग का इंटरफेस है वो आपको टोटली डिफरेंट स्टाइल का देखने को मिल जाता है। बाकी बात करें इस थीम के डायलर पैड की तो अगर आप गूगल डायलर पैड यूज कर रहे हो तो इसमें आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। पर अगर आप मी डायलर पैड यूज कर रहे हो तो आपको कुछ इस टाइप का डायलर पैड देखने को मिल जाएगा। बाकी इस थीम में भी आपको नेटवर्क आइकन और बैटरी आइकन में चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। बाकी बात करें इस थीम के लॉक स्क्रीन की तो जो इस थीम का लॉक स्क्रीन है वो आपको काफ़ी अट्रैक्टिव सा देखने को मिलता है क्योंकि इस थीम के लॉक स्क्रीन में आपको एनिमेटेड प्लस एनिमेशन वाला फील मिलता है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे छोटे छोटे जो स्टार हैं वो ऊपर से गिर रहे हैं। बाकी यहाँ पे आपको दो स्लाइड मिल जाते हैं, लाइक यहाँ से आप फ़ोन, कैमरा, बैटरी, Music ये सारी चीज़ें एक्सेस कर सकते हो। फिर अगर आप स्लाइड करते हो तो यहाँ से आप मैसेज, गैलरी ये सारी चीज़ें भी एक्सेस कर सकते हो। तो इस वाले थीम के लॉक स्क्रीन में आपको काफ़ी एक बढ़िया एनिमेटेड लॉक स्क्रीन देखने को मिलता है। ऑल राइट, तो जो इस लिस्ट में तीसरे नंबर पे थीम है इसका नाम है Yellow 2.0 Mnml।
Mnml। अब इस थीम को अप्लाई करने के बाद से जो आपका मेन होम स्क्रीन है वो कुछ इस टाइप का देखने को मिलेगा। अब होम स्क्रीन पे आपको एक सुपरमैन का वॉलपेपर देखने को मिलता है जो कि दिखने में बहुत ही तगड़ा लग रहा है। साथ ही आपको कुछ इस स्टाइल का यहाँ पे क्लॉक का विजिट देखने को मिल जाता है। बाकी बात करें इस थीम के आइकन्स की, तो आइकन्स यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी मिनिमल स्टाइल के आइकन्स देखने को मिलते हैं। बाकी बात करें इस थीम के कंट्रोल सेंटर की, तो जो इस थीम का कंट्रोल सेंटर है वो आपको टोटली डार्क में देखने को मिलता है। प्लस इसमें आपको येलो का भी कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा जो कि दिखने में काफ़ी परफेक्ट सा लगता है। बाकी बात करें इस थीम के सेटिंग के इंटरफेस की, तो सेटिंग का जो लुक है वो आपको कोई खास इसमें आपको चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। बस इसमें जो इसके आइकन्स हैं सेटिंग के वो आप देख सकते हो टोटली चेंज हो चुके हैं। बाकी बात करें इस थीम के डायलर पैड की, तो अगर आप गूगल डायलर पैड यूज कर रहे हो तो इसमें आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। पर अगर आप मी डायलर पैड यूज कर रहे हो तो आपको कुछ इस टाइप का डायलर पैड देखने को मिल जाएगा। बाकी इस थीम में भी आपको नेटवर्क आइकन और बैटरी आइकन में चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। बाकी बात करें इस थीम के लॉक स्क्रीन की, तो जो इस थीम का लॉक स्क्रीन है वो आपको कुछ इस टाइप का देखने को मिलता है। अब लॉक स्क्रीन पे आपको एक अलग सा डार्क सा वॉलपेपर देखने को मिलता है। बाकी इसके अलावा आपको इस थीम के लॉक स्क्रीन में कोई भी खास कस्टमाइजेशन देखने को नहीं मिलता। बाकी इस थीम में भी आपको एक बढ़िया सा चार्जिंग इफेक्ट देखने को मिल जाता है। दूसरे नंबर की थीम पे जाने से पहले अगर आपको ये विदाउट इंट्रो वाली वीडियो पसंद आ रही है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों और फैमिली मेंबर्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। साथ ही इस वीडियो को एक लाइक भी कर दीजिएगा। बात करें अगर दूसरे नंबर के थीम की, तो इसका नाम है Master Evo M14। अब इस थीम को अप्लाई करने के बाद से जो आपका मेन होम स्क्रीन है वो कुछ इस टाइप का देखने को मिलेगा। अब होम स्क्रीन पे आपको एक बहुत ही सिंपल सा क्लीन सा वॉलपेपर देखने को मिलता है। साथ ही आपको कुछ इस टाइप का क्लॉक और वेदर का विजिट देखने को मिलता है जो कि दिखने में काफ़ी मिनिमल सा लगता है। प्लस पॉइंट इस थीम में यह है कि इसमें आपको दो और एक्स्ट्रा आइकन्स मिलते हैं जिसके थ्रू आप अपने वॉलपेपर्स और वॉलपेपर्स में ब्लर इफेक्ट को ऐड कर सकते हो। लाइक जैसे आप इस पर टैप करोगे तो आपका यहाँ पे वॉलपेपर चेंज हो जाएगा और अगर आप वॉलपेपर में ब्लर इफेक्ट ऐड करना चाहते हो तो आप नीचे वाले आइकन पे टैप करके ब्लर इफेक्ट ऐड कर सकते हो। बाकी बात करें इस थीम के आइकन्स की, तो आइकन्स यहाँ पे आपको काफ़ी स्क्वायरी टाइप के, काफ़ी एकदम मिनिमल स्टाइल के आइकन्स देखने को मिल जाते हैं, वो भी काफ़ी बड़े बड़े शेप में, जो कि दिखने में काफ़ी सही लगते हैं। बाकी बात करें इस थीम के कंट्रोल सेंटर की, तो कंट्रोल सेंटर भी आपको एकदम टोटली मिनिमल वाले स्टाइल में देखने को मिलता है। स्पेशली जो आइकन्स वगैरह हैं वो आपको काफ़ी मिनिमल फील देंगे। बाकी बात करें इस थीम के सेटिंग के इंटरफेस की, तो जो इसका सेटिंग का लुक है वो आपको एकदम टोटली डिफरेंट स्टाइल का देखने को मिल जाता है, जो कि इस थीम के कॉम्बिनेशन के हिसाब से काफ़ी सही लगता है। बाकी बात करें इस थीम के डायलर पैड की, तो अगर आप गूगल डायलर पैड यूज कर रहे हो तो इसमें आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। पर अगर आप मी डायलर पैड यूज कर रहे हो तो आपको कुछ इस टाइप का डायलर पैड देखने को मिल जाता है। बाकी इस थीम में भी आपको नेटवर्क आइकन और बैटरी आइकन में चेंजेस देखने को मिल जाएंगे।
बाकी बात करें इस थीम के लॉक स्क्रीन की, तो इस थीम का जो लॉक स्क्रीन है इसमें आपको काफ़ी सारे यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। लाइक यहाँ से आप टैप करके डायरेक्टली वेदर वाले विजिट को एक्सेस कर सकते हो। उसके बाद वाले ऑप्शन पे टैप करके आप जो यहाँ पे स्टेप वाला विजिट है इसको एक्सेस कर सकते हो। Music वाले पे टैप करके आप म्यूजिक प्लेयर वाले विजिट को एक्सेस कर सकते हो। बाकी आपको एक और विजिट मिलता है जिसमें आपको काफ़ी सारे ऐप्स का कॉम्बो मिल जाता है और स्पेशली यहाँ से अगर आप डार्क चाहो तो डार्क कर सकते हो, वॉलपेपर में ब्लर इफेक्ट देना चाहो तो वो भी दे सकते हो। इसके अलावा आपको एक और यहाँ पे सेटिंग का आइकन मिलता है जिस पे अगर आप टैप करते हो तो यहाँ से आप इस थीम के सेटिंग का सेटिंग जो है उसको एक्सेस कर सकते हो और अपने हिसाब से इस थीम के लॉक स्क्रीन को कस्टमाइज करके यूज कर सकते हो। तो इस थीम के लॉक स्क्रीन में आपको काफ़ी सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। बाकी इस थीम में भी आपको एक बढ़िया सा चार्जिंग एनिमेशन देखने को मिल जाता है। ऑल राइट, तो जो इस लिस्ट में फाइनल यानी नंबर वन पे थीम है इसका नाम है bjork4nism। अब इस थीम को अप्लाई करने के बाद से जो आपका मेन होम स्क्रीन है वो कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाएगा। अब होम स्क्रीन पे आपको एक बहुत ही वाइट सा वॉलपेपर मिलता है जिसके सेंटर में एक बंदा लैपटॉप लेके बैठा हुआ है जो कि दिखने में काफ़ी कूल लगता है। साथ ही आपको एक बहुत ही हाईटेक स्टाइल का एक क्लॉक का विजिट देखने को मिलता है जो कि इस वॉलपेपर के हिसाब से काफ़ी परफेक्ट सेट होता है। बाकी बात करें इस थीम के आइकन्स की, तो आइकन्स यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे काफ़ी बड़े-बड़े शेप के एकदम डार्क ब्लैक वाले आइकन्स देखने को मिलते हैं जो कि दिखने में काफ़ी सही लगते हैं। बाकी बात करें इस थीम के कंट्रोल सेंटर की, तो कंट्रोल सेंटर भी आपको एकदम टोटली डिफरेंट स्टाइल का देखने को मिलता है। स्पेशली जो कंट्रोल सेंटर का जो शेप है वो काफ़ी एकदम अलग टाइप का देखने को मिल जाता है जो कि दिखने में काफ़ी एकदम अट्रैक्टिव सा लगता है, कूल सा लगता है। साथ ही यहाँ पे अगर बात करें इस थीम के सेटिंग के लुक की, तो ये थीम में आपको जो सेटिंग का लुक है एकदम टोटली डिफरेंट स्टाइल का देखने को मिलता है जो कि बहुत ही कूल लगता है। यहाँ पे आप देख सकते हो आइकन्स वगैरह या जो बैकग्राउंड है वो आपको काफ़ी एकदम कूल सा देखने को मिल जाता है। बाकी बात करें इस थीम के डायलर पैड की, तो अगर आप गूगल डायलर पैड यूज कर रहे हो तो इसमें आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलता, पर अगर आप मी डायलर पैड यूज कर रहे हो तो आपको कुछ इस टाइप का डायलर पैड देखने को मिलता है। बाकी इस थीम में भी आपको नेटवर्क आइकन और बैटरी आइकन में चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। बाकी बात करें इस थीम के लॉक स्क्रीन की, तो जो इस थीम का लॉक स्क्रीन है वो आपको कुछ इस टाइप का देखने को मिलता है। अब लॉक स्क्रीन पे भी आपको होम स्क्रीन वाला वॉलपेपर देखने को मिल जाता है। बाकी अगर आप यहाँ पे डबल टैप करते हो तो यहाँ से आप यहाँ पे एक म्यूजिक प्लेयर एक्सेस कर सकते हो। बाकी आपको इस थीम के लॉक स्क्रीन में कोई भी खास कस्टमाइजेशन देखने को नहीं मिलता।